दोस्तों, अगर आप लोग इंट्राडे trading करते हैं तो श्योर शॉर्ट सेटअप के बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। जब भी मार्केट में इस तरह के सेटअप बनते हैं तो बिल्कुल फिल होते हैं। 95% चांस होता है कि ये सेटअप वर्क करेगा और आप वहाँ पे रिस्क लेके अपना अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। और इसको यूज कैसे करना है, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है, टारगेट क्या रहता है, स्टॉप लॉस कितना लगाना है, सारी चीज़ें आपको बताने वाले हैं। यह सेटअप जो इतना सिंपल है जिसको एक नया TRADER भी फॉलो कर सकता है और बेस्ट प्रॉफिट बना सकता है। आज हम क्या है, कोई भी कैंडलस्टिक या कुछ भी आपको नहीं बताने वाले हैं, सिंपल सेटअप है। अगर आपको ये देखने को मिलता है आप यहाँ पे ट्रेड करेंगे और 100% यहाँ पे चांस होता है कि ये सेटअप फुलफिल होगा। आप इसका यूज option trading में, स्टॉक्स में कहीं पर भी कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपका टाइम फ्रेम क्या है। अगर आप इंट्राडे trading करने जाते हैं तो सिंपल आप 5 मिनट 3 मिनट का टाइम फ्रेम रख सकते हैं चार्ट में। अगर आप यहाँ पे स्विंग trading करना चाहते हैं तो यहाँ पे 1 घंटे का 2 घंटे का रख सकते हैं। सेटअप बिल्कुल परफेक्ट काम करेगा। और उस सेटअप के अंदर हम लोग एक ऐसा इंडिकेटर यूज करने वाले हैं जो कि बहुत सारे लोग इसका यूज भी करते हैं और तरह तरह से यूज करते हैं। इसमें हम लोग यूज करने वाले हैं आरएसआई। आरएसआई बहुत ही सिंपल इंडिकेटर है और बहुत ही फेमस इंडिकेटर है। इसको हम लोग कैसे यूज करने वाले हैं trading करते समय। आरएसआई को सामान्यतः लोग यूज करते हैं ओवरबॉट ओवरसोल्ड देखने के लिए, लेकिन हम लोग ऐसा बिल्कुल नहीं करने वाले हैं। आरएसआई के अंदर एक ऐसी चीज़ होती है जो कि आपको पता होनी चाहिए, डाइवर्जन। RSI divergence क्या होता है और आपको कहाँ पे देखना है, ये इंपॉर्टेंट होता है। बहुत सारे लोग उसको हरदम देखते रहते हैं, आपको ऐसा नहीं करना है। केवल आरएसआई को उस समय आपको देखना है जब भी मार्केट में कहीं पर भी टॉप या फिर कहीं पर भी बॉटम या फिर की लेवल पे मार्केट हो तो आपको वहाँ पे देखना रहता है। इससे पहले हम आपको बता देते हैं कि इंडिकेटर को कैसे लगाना है, सेटअप क्या करना है, सेटिंग क्या है, वो आपको पहले बता देते हैं। देखिए अब यहाँ पे आपको टाइप करना है आरएसआई। सिंपल इंडिकेटर में जाइए और आरएसआई यहाँ पे टाइप करिए और सबसे ऊपर जो यहाँ पे है आप देख लीजिए, इसको लगा लेना। अब देखिए इसकी सेटिंग क्या रखना है, इसको हम क्या है देख लेते हैं। देखिए इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले रीसेट कर देते हैं, जो कि आपको ऐसे दिखाई देगा जब भी आप इसको पहली बार लगाएंगे। सिंपल क्या करना है, इसके यहाँ पे सेटिंग में चले जाना है इंडिकेटर के, ओके। यहाँ पे स्टाइल में चले जाना, केवल आरएसआई को यहाँ पे क्या करना है, टिक करना है और सभी को यहाँ पे अनटिक कर देना है। सिंपल क्या है, आपको इसको कर देना है इतना सा। देखिए इसका यूज इसमें नहीं है इसलिए इसको हम लोग ऑफ कर देते हैं। देखिए ओवरबोट इसको भी हटा दीजिए, इसका कोई भी काम नहीं है। और सिंपल हमको क्या है, आरएसआई चाहिए और जो सेटिंग यहाँ पे रहेगी या फिर यहाँ पे जो इनपुट है वो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रहने वाला है। ओके, इसका क्या हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, कलर डार्क कर देते हैं, ओके, और सेव एट डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देंगे। देखिए इंडिकेटर सेट हो चुका है। अब आपको कैसे ट्रेड करना है, कैसे ट्रेड को आइडेंटिफाई करना है, ये आपको पता होना चाहिए। और साथ साथ में एक चीज़ आपको और देखना है जो कि भी हम आपको बता देते हैं, ठीक है। देखिए RSI divergence ये होता क्या है, सबसे पहले ये भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इंडिकेटर आपने देख लिया, यूज कैसे करना है ये भी पता चल गया, लेकिन है क्या ये नहीं अगर आपको पता है तो आप सही जगह पे एंट्री नहीं कर पाएंगे। RSI divergence क्या होता है कि मार्केट एक मोमेंटम में जाता है ऊपर या फिर नीचे। RSI भी यहाँ पे मोमेंटम करता है, कब, ओवरबॉट ओवरसोल्ड के एरिया के अंदर, और यहाँ पे नंबर रहता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि RSI जब भी मार्केट के अपोजिट चलता है तो वहाँ पे क्या होता है, चांस ज़्यादा होता है कि मार्केट वहाँ से फॉल करेगा, यानी कि जो मार्केट मोमेंटम दे रहा है वो सही नहीं है, यहाँ पे आप लोग फंस सकते हैं। ये कहाँ पे आपको देखना है। और सबसे इंटरेस्टिंग क्या होता है, जब भी मार्केट टॉप और बॉटम पे जाता है, टॉप और बॉटम क्या होता है, जिसको हम लोग डबल टॉप डबल बॉटम कहते हैं, या फिर एक ऐसे की लेवल के पास जहां से लगता है कि मार्केट में ब्रेकआउट हो सकता है या फिर ब्रेकडाउन हो सकता है, वहां पे हम यूज करते हैं। सिंपल अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको क्या दिख रहा होगा कि मार्केट यहाँ से बुलिश है और यहाँ पे अच्छा खासा मोमेंटम देगा। मार्केट यहाँ से गया तो ऊपर, लेकिन अगर आप देखेंगे तो सीधा RSI में आपको divergence दिख रहा होगा नीचे की साइड में। divergence का मतलब क्या है कि मार्केट यहाँ से यहाँ तक ऊपर जा रहा है अगर आप देखेंगे, और RSI क्या है, नीचे आ रहा है। तो सिंपल हम किसकी बात सुनेंगे, चार्ट की कि RSI की? हम यहाँ पे क्या देखेंगे, दोनों को देखेंगे। अगर यहाँ पे कोई भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक होगा, जैसे अगर हम देखेंगे इस केस में यहाँ पे क्या थी, एक ट्रेंड लाइन थी, अगर ये ब्रेक होती है देन यहाँ पे अपना जो RSI का सेटअप है ये ट्रिगर हो जाएगा, और आप यहाँ पे मान के चलिए 90% चांस होता है कि इस केस में बड़ा मोमेंटम होगा और आप 5 से 10 मिनट के अंदर बेस्ट प्रॉफिट बना सकते हैं। तो ये आपको डेली क्या देखने को मिलेगा, नहीं, एक वीक के अंदर आपको ये क्या है 4 से 5 बार देखने को मिल जाएगा। ओके, कहीं कहीं क्या है आपको एक दिन के अंदर 2-3 बार देखने को मिल जाएगा, कहीं कहीं आपको नहीं मिलेगा। तो अगर आपको इस सेटअप के बारे में पता रहेगा तो जब भी मार्केट में बनेगा आप बड़े ट्रेड कैच कर सकते हैं और रिवर्स ट्रेड कर सकते हैं। रिवर्सल ट्रेड में क्या रहता है कि आप यहाँ पे बड़े मोमेंटम कैच करते हैं जब भी मार्केट फास्ट रिवर्सल देता है तब। इसको आप क्या है जितने हाई टाइम फ्रेम पे देखेंगे, जैसे अगर आप एक घंटे के टाइम फ्रेम पे देख रहे हैं तब भी आप पता लगा सकते हैं कि आने वाला यहाँ पे जो मोमेंटम रहेगा डाउन रहेगा या फिर ऊपर जाएगा। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो RSI में क्या हो रहा है, मार्केट यहाँ पे क्या है फ्लैट है। देखिए यहाँ पे मान के चलिए क्या है डबल क्या लग रहा है, टॉप लग रहा है, डबल टॉप लग रहा है। अगर हम सीधे यहाँ पे अगर हम देखते हैं RSI की तरफ तो यहाँ पे क्या हो रहा है मार्केट के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे बेरिश divergence हो रहा है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, बेरिश divergence. अब आपको तुरंत यहाँ पे ट्रेड नहीं करना है, ये गलतियां लोग करते हैं। आपको करना क्या है कि एक ऐसा की लेवल ढूंढ लेना है या फिर सपोर्ट या रेजिस्टेंस जिसके ब्रेक होते ही आप यहाँ पे ऑर्डर प्लेस कर पाएँ। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे क्या था, एक देखिए एक सपोर्ट लेवल था, तो आपकी एंट्री जो होगी इस सेटअप के अनुसार कहाँ पे होगी, इस कैंडल के ब्रेक होते ही, इस लाइन के ब्रेक होते ही यहाँ पे आपकी एंट्री हो जाएगी और स्टॉप लॉस जो रहेगा इस कैंडल के ऊपर रहेगा, प्रीवियस कैंडल के ऊपर। और आप यहाँ पे टारगेट देख सकते हैं कितना अच्छा यहाँ पे आपको देखने को मिला। तो ये क्या होता है, रिवर्सल ट्रेड की एक स्ट्रेटजी है आरएसआई सेटअप। ये जहाँ पर भी बनता है आप मान के चलिए 90% चांस होता है ये फुलफिल होगा और मार्केट आपको अच्छा मोमेंटम देगा। आप इसको कोई भी टाइम फ्रेम पे यूज कर सकते हैं, देख सकते हैं। सेटिंग आपको सेम रखना है, केवल आरएसआई को देखना है। ओके, अब क्या हम आपको थोड़ी बैक टेस्टिंग करा देते हैं अगर आप चाहते हैं तो। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे जहाँ पर भी डबल टॉप या डबल बॉटम बनना होगा आप वहाँ पे खासकर देखेंगे। ओके, तो अगर हम थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं, पीछे चलते हैं बैकएंड में, तो हमको क्या देखने को मिलेगा, टॉप और बॉटम ढूंढना है इसके अंदर। देखिए यहाँ पर ही आपको दिखा देते हैं, देखिए क्या है, मार्केट क्या कर रहा था, अप ट्रेंड में था और यहाँ से ट्रेंड लाइन अगर ड्रॉ करेंगे तो ऊपर ड्रॉ हो रही थी, लेकिन सीधे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे क्या था, नीचे की तरफ ट्रेंड लाइन झुकी हुई थी। तो हम लोग एंट्री कहाँ पे करेंगे, इसके ब्रेक होते ही हमको पता चल गया कि मार्केट यहाँ पे बेरिश है और यहाँ से आप अच्छा खासा ट्रेड कर सकते थे option trading के अंदर। अगर आप एक लॉट से भी ट्रेड करते होंगे तब भी बेस्ट प्रॉफिट बना पाएंगे। तो ये होती है यहाँ पे स्ट्रेटजी सेटअप आरएसआई का। RSI divergence बहुत ही पावरफुल सेटअप है जिसको अगर आप सही से सीख लेते हैं देन आप यहाँ पे बेस्ट प्रॉफिट बना सकते हैं। इसमें क्या होता है, कुछ हिडन सीक्रेट divergence भी होते हैं, वो क्या है थोड़ा एडवांस हो जाता है, उसको सीखने अगर आपको सीखना है ओके तो आप कमेंट करिएगा, तो नेक्स्ट वीडियो में आपको आरएसआई के जो सीक्रेट यहाँ पे होते हैं divergence वो आपको हम बता देंगे। देखिए यहाँ पे क्या हुआ था, divergence हुआ था बेरिश साइड में, देखिए बेरिश हुआ था ना, ये देखिए चार्ट क्या था, नीचे आ रहा था, लेकिन आरएसआई में अगर हम देखेंगे सिंपल तो यहाँ से जो divergence हुआ बुलिश हुआ और इसका जो यहाँ पे नेक लाइन है ब्रेक होते ही यहाँ पे मार्केट ने अच्छा खासा मोमेंटम दिया और ट्रेंड लाइन भी ब्रेक हुई और यहाँ से मोमेंटम आप देख सकते हैं। ओके, तो सिंपल आप इसका यूज कर सकते हैं, बहुत ही बेस्ट यहाँ पे चलता है और ये जैसे ही बनेगा आपको यहाँ पे बड़े ट्रेड देखने को मिलेंगे। ओके, अब चलिए आपको यहाँ पे थोड़ा अपना दिखा देते हैं जो इंडिकेटर है मार्केट मैग्नेट एल्गो इंडिकेटर, इसका कैसे यूज करना है। देखिए यहाँ पे आपको डायरेक्ट बता देता है कॉल कहाँ पे बाई करना है, पुट कहाँ पे बाई करना है, तो इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होती है। सिंपल आप कॉल बाई करिए, अगर आप एक लॉट से भी ट्रेड करते हैं तब भी आप बेस्ट प्रॉफिट बना पाएंगे। ओके, देखिए यहाँ पे क्या है, आपको मोमेंटम ज़्यादा मिलता है, पॉइंट आप ज़्यादा कैच करते हैं। जहाँ पर भी आपको सिग्नल देखने को मिलता है आप वहाँ पे ट्रेड करते हैं। स्टॉप लॉस कितना लगाना है आप इस बॉक्स को देख के पता कर सकते हैं। आरएसआई की वैल्यू क्या है या एडीएक्स, एडीएक्स ये सब क्या है आपको देखने को मिल जाएगा। आपकी यहाँ पे एंट्री हुई और आप देख सकते हैं मार्केट में अच्छा खासा मोमेंटम हुआ। आप यहाँ पे देख रहे होंगे एक एग्जिट का यहाँ पे फीचर आया हुआ है, ये क्या अभी नया आया ही हुआ है। ये क्या है, कुछ ही दिनों में सभी में अपडेट कर दिया जाएगा।
ओके, जो लोग इसको पहले से एक्सेस कर चुके हैं, क्योंकि इसमें क्या है, वन टाइम पेमेंट ली जाती है आपसे और लाइफ टाइम तक आपको मिल जाता है और लाइफ टाइम तक अपडेट भी आपको मिल जाता है इसके अंदर। ओके, तो कोई भी यहाँ पे टेंशन वाली बात नहीं है, आप इसको एक्सेस कर सकते हैं और लाइफ टाइम तक आपको अपडेट मिलते रहेंगे और आप इसको लाइफ टाइम तक ही यूज करेंगे। देखिए जैसे कि यहाँ पे बाई कॉल का सिग्नल आया और यहाँ पे आप ट्रेड करेंगे, स्टॉप लॉस आप यहाँ पे देख सकते हैं चार्ट के अंदर कितना लगाना है आपको, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छा आप यहाँ पे टारगेट बुक कर सकते हैं। तो ये होता है, डिपेंड करता है कि आप कैसे ट्रेड करते हैं, आपकी स्ट्रेटजी क्या है, और सारी चीज़ें ऑटोमेटिक कर देता है, फिबोनाची के ऑटोमेटिक नंबर आ जाते हैं। और अगर आप इसके अनलॉक्ड वर्जन को एक्सेस करते हैं तो आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे जो हैं आपको बिल्कुल मिल जाती हैं, आप सभी फीचर का यूज कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें डाली गई हैं, ठीक है। तो आप इसका यूज करिए, बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। ओके, अब देखिए यहाँ पे आरएसआई को अगर आप स्टॉक्स में यूज करने जा रहे हैं तो वहाँ पे क्या करना है, आपको एक घंटे का टाइम फ्रेम लगाना है, ठीक है। एक घंटे का टाइम फ्रेम अगर आप लगाएंगे स्टॉक के अंदर तो आपको बेस्ट देखने को मिलेंगे रिवर्सल। और अगर आप यही इंडेक्स के अंदर अगर आप पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे कर देते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, उस केस में आप मान के चलिए कि आपको बड़ा मोमेंटम देखने को मिलेगा। अगर आप वहाँ पे देखते हैं RSI divergence हो रहा है तो आपको सिंपल क्या ढूंढना है कि जहाँ पर भी टॉप या फिर बॉटम लग रहा है वहाँ से आपको ट्रेड की अपॉर्चुनिटी बनाना है। यहाँ पे देखिए क्या था, फ्लैट था ना, और नीचे ऐसे ही यहाँ पे ब्रेक हुआ, ये ट्रेंड लाइन आपकी एंट्री यहाँ पे ट्रिगर हुई और नीचे तो divergence हो ही रहा था अगर आप देखेंगे इस केस में यहाँ पे। ओके, और यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, होल्ड भी कर सकते हैं अपनी पोजीशन को, क्योंकि लॉन्ग में आप क्या देखने को मिल रहा है कि divergence हो रहा है, तो आप मान के चलिए आप 200-300 पॉइंट कैच कर सकते हैं। लेकिन इस सेटअप को आपको छोटी क्वांटिटी से ही ट्रेड करना है और टारगेट आपके बड़े रहने वाले हैं, तो सिंपल सी बात है, ठीक है। अब देखिए कि जो लोग यहाँ पे इसको एक्सेस करना चाहते थे अपना जो ये इंडिकेटर है, उनके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी, तो वहाँ से आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। और I hope आपको जो ये अच्छी लगी हुई वीडियो और आपको समझ में आया होगा कि आरएसआई को कैसे यूज करते हैं, सेटअप क्या है। ओके, तो अगर कोई भी डाउट है तो आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं और आपको अपना पर्सनल नंबर व्हाट्सएप का देखने को मिल जाएगा। तो कोई भी अगर क्वेश्चन है, डाउट है तो वहाँ से आप संपर्क कर सकते हैं। ओके, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।